निर्माता निर्देशक और लेखक आसिफ की आज़ पनेती थी है इनका पूरा नाम करीम आसिफ था इनका जम्न 14 जून 1922 को उत्तरप्रदेश के इटावा में हुआ इनका पच्पन बेहद गरीबी में गुजरा दरजी के रूप में उन्होंने अपना करियर शुरू किया था तीस साल के लंबे फिल्मी करियर में के आसिफ ने सिर्फ तीन फिल्में बनाई उनमें 1945 की फूल, 1951 की हलचल और 1960 की मुगल आजम शामल है फूल उस जमाने की सबसे बड़ी फिल्म थी हलचल ने भी अपने समय में काफी हलचल मचाई मुगल आजम हिंदी फिल्म जगात इतिहास का शिलालेख है भव्य सेट, नामी कलाकार और मधुर संगीत मुगल आजम के सफलता के राज है डेड़ करोड की लागत की ये फिल्म 14 सालों में बन कर तयार हुई ये फिल्म पाकिस्तान, इटली, जापान, अमारिका, श्री लंका और आस्ट्रेलिया में भी रिलीज हुई फिल्म लव एंड गौड के निर्मान के बीच दिल का दौरा पड़ा 9 मार्च 1971 कौन का निधन हो गया